हे गाइस, आज हम आप सभी के लिए class 12th chemistry के यानी कक्षा बारह रसायन विज्ञान के एग्जामिनेशन कैप्सूल का पहला वीडियो लेकर आया हूँ। देखिए, ये एग्जामिनेशन कैप्सूल है, यानी आपके लिए एक कैप्सूल का काम करेगा। यहाँ पर जो क्वेश्चन आपको कराए जाएंगे ये आपके Board Exam को सीधे टारगेट करेगा, सीधे Board Exam में क्वेश्चन आएंगे यहाँ से, यानी ये क्वेश्चन आपके Board Exam में हंड्रेड परसेंट आएंगे, आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते हैं। हो सकता है आप वीडियो ना देखें, लेकिन क्वेश्चन तो आएंगे Board Exam में। ऐसे क्वेश्चन को आज कंप्लीट करने वाले हैं और ये सीरीज चलेगी। आज की इस सीरीज में, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को इस लेक्चर में हम आपको एमीन के कुछ एक इंपॉर्टेंट reaction उतना ही कराएंगे जितना आपको याद हो जाए। reaction को कराएंगे नहीं, याद कराएंगे। यहाँ पर मेरी कोशिश यह रहेगी कि ये जो reaction आज हम कराएं आपको, ये आपको क्लास में ही याद हो जाए। इसके बाद आपको एक आध बार और रिवीजन करना होगा और हमेशा के लिए याद हो जाए। इसे मैं ट्रिक के जरिए जैसे भी होगा बार बार लिख लिख कर आपको याद कराने की कोशिश करेंगे। हो सकता है मैं बहुत स्लो पढ़ाऊँ और धीरे धीरे पढ़ाऊँ, कम reaction कराऊँ, लेकिन जितना भी कराऊंगा याद करा दूंगा, क्योंकि समय कम है। जो करो तुरंत के तुरंत याद हो जाए क्लास में ही तो अच्छा रहेगा। तो गाइस चलिए आज का ये लेक्चर स्टार्ट करते हैं। इसमें हम आपको एमीन की reaction कराएंगे, ठीक है। तो गाइस चलिए सबसे पहला reaction हम लोग लिखते हैं, जो कि आप लोग पढ़े होंगे इससे पहले। बिल्कुल ये reaction आप इससे पहले पढ़ चुके होंगे और आपको याद भी होगा। जिन्हें याद है वे लोग क्या करना, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। हाँ, एक चीज़ है कि आपको पूरे कंसंट्रेशन के साथ में क्लास देखना है। कंसंट्रेशन के साथ में दिमाग से स्ट्रेस को बाहर निकाल दो कि आपका कुछ नहीं तैयार है, हम है ना तैयार कराएंगे, ठीक है। जो चीज़ें आपकी नहीं तैयार हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करो, telegram पर भेज दिया करो, मैं एग्जामिनेशन कैप्सूल में उन चीज़ों को कवर करा देंगे, ठीक है। दिमाग से सभी चीज़ों को बाहर निकाल लिए तो अब कंसंट्रेशन के साथ में देखो लेक्चर, reaction याद हम कराएंगे, ठीक है। सबसे पहला reaction क्या है आपका, Hofmann bromide reaction. Hofmann bromide abhikriya, Hofmann bromide abhikriya क्या है, हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया। सर ये क्या होता है, कुछ लोग जान रहे हैं हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया में, तो जो जिन्हें आ रहा है वे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया में प्रोडक्ट क्या बनता है, क्या बनता है और किसके साथ अभिक्रिया होती है। ये सभी चीज़ें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर डालें। टाइप करने में थोड़ा टाइम लगेगा, मुझे मालूम है, टाइप करोगे तो दिमाग थोड़ा सा पॉइंट पर जाएगा तो आपको याद होंगी, ठीक है। देखिए हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया क्या होता है, ये जो अभिक्रिया होती है यही आपके एमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि है। ये क्या है आपका एमीन बनाने की, एमीन बनाने की की प्रयोगशाला विधि है, एमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि भी है, यानी इससे आप एमीन बना सकते हो प्रयोगशाला में। अगर आपसे Board Exam में एमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि पूछे तो हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया लिख लेना है। ये आपके दिमाग में समझ में आए। एमीन बनाने की अगर प्रयोगशाला विधि पूछते तो आपको हाफमैन ब्रोमाइड ही अपक्रिया लिखना है। अब एक काम करना क्या कि इस लेक्चर के बाद में, लेक्चर के बाद में अपने बुक को खोलना और जहाँ पर हाफमैन ब्रोमाइड सॉरी एमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि पूछा है तो वहाँ पर चले जाना आप लोग। इसे क्या करना, एमीन ये जो हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया है इसे भी तैयार, ये तो मैं आपको याद करा दूंगा। यहाँ पर नीचे का जो प्रोसेस लिखा है एक फ्लाक्स व्लाक्स बनाकर बाकायदे आपको बताया होगा, उसे आप लोग पढ़ लेना है और उस फिगर को बनाने सीख लेना है, क्योंकि ये आपके Board Exam को लेकर इंपॉर्टेंट है। तैयार कर लेना तुरंत के तुरंत, नहीं होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं कल उसका भी फिगर यहाँ पे बनाकर समझा दूंगा, शायद इससे पहले मैं एक बार समझा भी चुका हूँ, ठीक है। तो गाइस देखिए, हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया जो होती है इसे एमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि भी कहा जाता है। ये इस अपक्रिया में क्या होती है, किसके किसके साथ अपक्रिया होती है, तो आप एक साइड एक सेंटेंस याद रखना, मैं ट्रिक के जरिए से याद रखा कर रहे हैं, ठीक है। सेंटेंस क्या है, एमाइड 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 ब्रोको ब्रोको एमाइड ब्रोको, ये आपको याद रखना है। सर ये क्या है, एमाइड ब्रोको, एमाइड ब्रोको, ब्रो आप लोग कमेंट व्हाट्सएप वगैरह ब्रो ब्रो खूब यूज किया करते हैं, मुझे मालूम है, तो इसे याद रख लेना। एमाइड ब्रोको, एमाइड ब्रोको, ये याद रखना, ठीक है। एमाइड ब्रोको अगर आप याद है तो इस reaction को लिख सकते हैं। एमाइड ब्रोको मतलब क्या होता है कि आपके पास एमाइड होता है, क्या होता है, एमाइड, आपके पास एमाइड होता है, ये R C O N H, ठीक है, R C O N H two, ये आपका एमाइड है। ये क्या है, एमाइड, ये आपका एमाइड है, ठीक है। और यहाँ पर ब्रो मतलब ब्रोमीन है, ये आपका ब्रोमीन है, क्या है, ठीक है। एमाइड की ब्रोमीन के साथ अपक्रिया कराते हैं। और को का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पर हम तो के ओ एच ले रहे हैं, के ओ एच, और यहाँ पर आप लोग को यहाँ पर के ओ एच की जगह पर एन ए ओ एच भी ले सकते हो, जैसा भी हो। आपके अगर बुक में एन ए ओ एच दिया है तो घबराने की बात नहीं है, सही दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। के ओ एच भी ले सकते हो, एन ए ओ एच भी ले सकते हो, दोनों सही होगा। लेकिन मैं एमाइड ब्रोको याद करने के लिए हम आपको के ओ एच ही लेंगे, ठीक है। तो एक इस के ओ एच को देखो, इस के ओ एच की संख्या चार होगी, कितनी होगी, चार होगी। यह एमाइड है, ये ब्रोमो है यानी ब्रो है, और को मतलब ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, लेकिन हम को इसे याद रखेंगे, के ओ से को याद रखना है, ठीक है। एमाइड ब्रो को, ठीक है, ये आपके पास है, इसकी अपक्रिया कराते हैं, ये आपस में अपक्रिया करती है तो क्या होता है, ध्यानपूर्वक देखना, ये सी ओ जो है यहाँ पर के से मिलकर के टू सी ओ थ्री बना लेता है। क्या बना लेता है? के टू सी ओ थ्री बना लेता है, ठीक है। साथ में आर एन एच टू बाहर निकलता है, साथ में आर और एन एच टू बाहर निकलता है। और क्या क्या बचा? के बी आर। देखिए यहाँ पे टू है ना, आपको मैंने बताया था अगर कहीं पे भी रिएक्शन में एन ए मिले, के मिले, एन ए मिले और उस रिएक्शन में सी एल है या बी आर है तो सीधे आप एक प्रोडक्ट याद कर लेना। बहुत पहले मैं बताया था उस रिएक्शन में एक प्रोडक्ट जरूर बनेगा, या तो एन ए सी एल बनेगा या फिर एन ए बी आर बनेगा, ठीक है। अगर यहाँ पे के है तो ये के सी एल बनेगा, के बी आर बनेगा। ये तो प्रोडक्ट हमेशा बनता है, ये आप ट्रिक के रूप में याद रख सकते हो। यहाँ पे देखिए पोटेशियम है, के है और यहाँ पे बी आर है, तो एक प्रोडक्ट बनने वाला फिक्स है। अगर यहाँ पे दो बी आर है तो टू के ओ एच, ये प्रोडक्ट हमेशा बनेगा, सॉरी टू के बी आर, ये तो प्रोडक्ट हमेशा बनता है और यहाँ पर भी बनेगा। ये आपका रिएक्शन हो गया पूरा का पूरा हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया। साथ में जल भी बनता है यार, जल भी बनता है, जल एच टू ओ भी बनता है, एच टू ओ भी बनता है, साथ में क्या बनता है, एच टू ओ भी बनता है, और एक दो नहीं टू एच टू ओ बनता है, ठीक है, टू एच टू। ये पूरा रिएक्शन है हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया। तो मैं स्टेटमेंट यहाँ पे नहीं लिखा रहा हूँ। स्टेटमेंट में क्या लिखोगे, जब, जब उच्च अम्ल या एमाइड को ब्रोमीन और के ओ एच के साथ अपक्रिया कराई जाती है तो यह आपका एमीन बनता है, एमीन बनता है। साथ में पोटेशियम कार्बोनेट, के बी आर को क्या कहा जाता है, पोटेशियम ब्रोमाइड कहा जाता है, ठीक है, और जल बनता है। इस अपक्रिया को कहते हैं हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया, हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया। बोलो याद हुआ? नहीं याद हुआ ना, अभी याद होगा, ठीक है। अगर मैं इस रिएक्शन में, इसी रिएक्शन में क्या करते हैं, थोड़ा सा चेंजमेंट करते हैं, आप लोग मेरे साथ देना सभी लोग। अगर मैं ये चेंजमेंट कर देता हूँ तो क्या ये रिएक्शन सही होगा? ये तो ट्रिक है आपके पास। आर के यहाँ पर हम एन एच टू रख, सी एच टू रख देते हैं, क्या नहीं, सी टू एच फाइव रख देते हैं, C two H five O H रख देते हैं, क्या C two H five O H रख सकते हैं, C two H five O H लिखते हैं। आर के यहाँ पर हम लोग सी टू एच फाइव रख देते हैं, तो ये बचा C O N H two, ये तो रहेगा ही। ये आपका आर के जगह पर सी टू एच फाइव रख देते हैं, और ये सी ओ और ये एन एच टू, ये तो हमेशा के लिए रहेगा। इसकी अपक्रिया करा रहे हैं ब्रोमीन के साथ, बी आर टू के साथ, और इसकी अपक्रिया करा रहे हैं फोर के ओ एच के साथ में। तो ये क्या बनेगा जरा सोचना। ये देखिए ये C two H five O H है और ये एन एच टू, ये एक साथ लिखेंगे C two H five N H two. क्या किए सर, मैं ये सी ओ को निकाल लिया हूँ, इस सी ओ को बाहर निकाल लिया हूँ, C two H five O और ये एन एच टू को एक साथ लिख दिया हूँ, इस सी ओ को बाहर निकाल लिया हूँ और इसकी क्रिया करा दिया हूँ इसके साथ, इसके साथ के टू सी ओ थ्री बनाएगा सर, ये तो के टू सी ओ थ्री बनाएगा, ठीक है, और साथ में टू के बी आर और टू एच टू ये प्रोडक्ट के रूप में बनेगा। तो ये इस reaction को भी क्या कहेंगे, इस reaction को क्या कहोगे आप लोग, ये भी हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया। और यही reaction है, ये क्या है आपका प्रयोगशाला विधि है, प्रयोगशाला विधि, प्रयोगशाला विधि किसके बनाने की, एथिलेमीन बनाने की, एथिलेमीन बनाने की, की ठीक है, एथिलेमीन बनाने की यह प्रयोगशाला विधि है। और ये पूछता भी है आपके Board Exam में कि एथिलेमीन बनाने की प्रयोगशाला विधि का वर्णन कीजिए, तो आप लोग कर लोगे। Reaction इंपॉर्टेंट है आपके Board Exam को लेकर, ठीक है, नोट कर लीजिए आप लोग, स्क्रीनशॉट लेना और ले लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों करते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन याद हुआ ना आपको, याद रखना एमाइड ब्रोको, ब्रोको एमाइड, इसके साथ अभिक्रिया करके क्या बनाया, एमीन बनाया, पोटेशियम कार्बोनेट बनाया, पोटेशियम ये ब्रोमाइड बनाया, ठीक है, और साथ में जल बनाया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। क्वेश्चन क्या है आपका, स्मिट अपक्रिया है। मैं इससे पहले भी करा चुका हूँ, लेकिन इससे संबंधित है। इसके पहले मैं कहाँ पे कराया था, शायद कार्बोक्सिलिक अम्ल वाले में कराया हूँ, ठीक है। आज यहाँ पर भी कराने की ज़रूरत है स्मिट अपक्रिया, क्योंकि ये सीधे सीधे आपके Board Exam को लेकर टारगेट करता है। इंपॉर्टेंट है ये सभी रिएक्शंस, नहीं याद करोगे, नहीं तैयार करोगे तो बहुत ही पछताओगे, ठीक है। मैं यहाँ पर उतना, ये मत सोचना ये क्लास लंबी कितनी है, इसमें मैं उतना reaction कराऊंगा जब तक आप लोगों को जोर नहीं होगा, जब तक आप लोग याद कर सकते हो उतना करा दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है आपका स्मिट अपक्रिया, अभिक्रिया, और ये reaction कई तरीके से पूछा जाता है Board Exam में। कभी-कभी ये स्मिट अपक्रिया इस तरह से पूछा जा सकता है कि कैसे प्राप्त करोगे, करोगे कि कैसे प्राप्त करोगे एथेनोइक अम्ल से, एथेनोइक अम्ल से, अम्ल से, एथेनोइक अम्ल से मेथिल एमीन, मेथिनेमीन, मेथिनेमीन, मेथेनेमीन, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कैसे प्राप्त करोगे इथेनोइक अम्ल से मेथेनमीन, तो आपको श्मिट अपक्रिया लिख देना है। ये बताना जरूरी है क्योंकि आपको आते हुए भी नहीं लिख पाते हो, क्वेश्चन नहीं पता होता है। तो आंसर तैयार करने से पहले क्वेश्चन को तैयार करना भी बहुत जरूरी होता है। इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है श्मिट अपक्रिया में देखना ध्यानपूर्वक सभी लोग। इसमें हम लोग क्या लेते हैं, आर सी ओ एच लेते हैं। ये आपका क्या है, ये कार्बोक्सिलिक अम्ल है। ये आर सी ओ एच का हम क्रिया कराते हैं एन थ्री एच के साथ, इसे कहते हैं हाइड्रोजोइक अम्ल के साथ। किसकी क्रिया कराते हैं, कार्बोक्सिलिक अम्ल का, कार्बोक्सिलिक अम्ल का, कार्बोक्सिलिक अम्ल का हाइड्रोजोइक अम्ल के साथ अपक्रिया कराते हैं। ये अपक्रिया कैसे होती है, किसके साथ में होती है, देखिए दो चीज़ें हैं, ये दोनों आपस में मिले, दोस्ती किए और आगे का काम मतलब शादी वगैरह करना चाह रहे थे, ठीक है। तो इनके पास दो ऑप्शन था, अकेले में कर सकते थे, किसी से बिना बताए चले जाते, जो कि नहीं करना चाहिए सभी को, बहुत गंदी चीज़ है। लेकिन ये दोनों के पास दो ऑप्शन थे, या तो ये किसी के बिना बताए चले जाते और अपक्रिया करके कोई नया प्रोडक्ट बना लेते, ठीक है, ठीक है। ये तो एक, अ, आपका इसके इनके पास ऑप्शन था। दूसरी ऑप्शन क्या था, सभी को बताते और किसी की उपस्थिति में क्रिया होती इनकी, किसी की उपस्थिति में इनकी शादी होती, तब ये अपना काम करते, ठीक है। तो इनकी ये क्या करते हैं, किसी को बताते हैं और इनकी किसके उपस्थिति में इनकी शादी होती है, पंडित जी कौन होते हैं यहाँ पर, सांद्र H two S O four, देखो आप इसको अदरवाइज मत ले लेना, ठीक है, H two S O four, सांद्र H two S O four की उपस्थिति में क्रिया होती है। यहाँ पर पंडित जी आपका सांद्र H two S O four होते हैं, पंडित जी को याद रखना क्योंकि ये पूछे जाते हैं Board Exam में। अभी मैं बताऊंगा कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। ये कार्बोक्सिलिक अम्ल हाइड्रोजोइक अम्ल के साथ अपक्रिया करता है पंडित जी की उपस्थिति में। पंडित जी कौन है, सांद्र H two S O four. भाई देखो तगड़ा पंडित लाएंगे, तगड़ा पंडित होगा तभी होगा शादी, ठीक है। ऐसे वैसे पंडित आएंगे तो शादी में कोई मंत्री गलत बोल देगा तो क्या होगा, दिक्कत हो गया, आगे चल के समस्याएं आएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे तगड़ा पंडित है, सांद्र है, यानी तनु नहीं है मेरे कहने का मतलब, सांद्र H two S O four है, इनके साथ अपक्रिया करते हैं। तो अपक्रिया करके क्या देता है, क्या देता है, R N H two, R N H two देता है, ठीक है, जिसे आप लोग प्राथमिक एमीन कहते हो, प्राथमिक एमीन देता है। आर एन एच टू मतलब प्राथमिक एमीन देता है। साथ में आर एन एच टू के साथ में आपका मिलता है एन टू गैस और सी ओ टू गैस बाहर निकलता है। ये आपका एन टू निकल जाता है यहाँ पे एक एन, और ये सी ओ टू गैस बाहर निकल जाता है।
और ये पूरी की पूरी अपक्रिया कही जाती है श्मिट अपक्रिया। ये पूरी की पूरी अपक्रिया क्या कही जाती है? श्मिट अपक्रिया। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, कैसे प्राप्त करोगे एथेनोइक अम्ल से मेथीमीन। देखिए अगर एथेनोइक अम्ल क्या होता है, यहाँ पर अगर आपका C two H five O H, ethanoic अम्ल का मतलब यहाँ पर क्या होता है, C H three C O H है, ये आपका क्या है, एथेनोइक अम्ल है, एथेनोइक अम्ल है, ये आपका एथेनोइक अम्ल है। इस एथेनोइक अम्ल से आपको कैसे प्राप्त करोगे क्या, मेथी, मेथेमीन, मेथेनेमीन का सूत्र क्या होता है, C H three N H two, ये सूत्र होता है मेथेनेमीन का। तो ये इससे ये कैसे प्राप्त करोगे, इसे प्राप्त करने के लिए अब जरा सोचो, यहाँ पे देखिए, यहाँ पर आर है, आर के यहाँ पर सी एच थ्री आ गया है, यहाँ पर एन एच टू के आगे आर है तो आर के यहाँ पे सी एच थ्री आ गया है, यानी कि जहाँ जहाँ पर आर है वहाँ वहाँ पे सी एच थ्री लिख देंगे तो ये पूरा आपका प्राप्त हो जाएगा। और ये रिएक्शन कहा जाता है श्मिट अपक्रिया। इसमें क्या होगा, ये आपका इथेनोइक अम्ल है, ये अपक्रिया करेगा हाइड्रोजोइक अम्ल एन एच थ्री से, एन थ्री एच से, ठीक है, इसके साथ अपक्रिया करेगा। पंडित जी कौन होंगे, सांद्र H two S O four, ये आपके पंडित जी हैं, इनके साथ में अपक्रिया होती है, इनकी उपस्थिति में इनकी शादी होती है। और ये प्रोडक्ट के रूप में क्या बनाता है, देखना यहाँ पर सभी लोग इधर आना, देखना C H three N H two ये प्रोडक्ट के रूप में बनाता है, साथ में एन टू गैस बाहर निकालता है, साथ में सी ओ टू बाहर निकालता है। यह अपक्रिया होती है। और ये सब क्रिया, ये अपक्रिया जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और Board Exam में इसे इस तरह से पूछता है कि कैसे प्राप्त करोगे एथेनोइक अम्ल से मेथिलेमीन, यानी ऐसे नहीं पूछेगा कि श्मिट अपक्रिया लिखिए। अगर श्मिट अपक्रिया पूछता है आपको तो यही अपक्रिया लिखोगे, साथ में इसे यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे भी लिख सकते हो कि श्मिट अपक्रिया से हम प्राप्त एथेनोइक अम्ल से मिथिलेमीन प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है, इसे लिख सकते हो। और इसका अगर स्टेटमेंट लिखना है तो आपको लिखना पड़ेगा, क्या स्टेटमेंट लिखोगे, जब कार्बोक्सिलिक अम्ल का हाइड्रोजोइक अम्ल के साथ अपक्रिया होती है, किसकी उपस्थिति में, सांद्र H two S O four की उपस्थिति में, तो प्राथमिक एमीन और nitrogen gas, carbon dioxide gas बाहर निकलता है। इस अपक्रिया को कहते हैं श्मिट अपक्रिया, ठीक है। ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए आप सभी लोग। एक क्वेश्चन पूछता है आपका, क्या बोर्ड नहीं, हाँ बोर्ड ही पूछा था क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या पूछता है बोर्ड कि श्मिट अपक्रिया में, अभिक्रिया में, क्रिया में उत्प्रेरक श्मिट अपक्रिया किसके उपस्थिति में होता है। श्मिट अभिक्रिया जो है किसकी उपस्थिति में होता है? पहला यहाँ पर दे देगा ऑप्शन में एच सी एल की उपस्थिति में, दूसरा दे देगा तनु H two S O four की उपस्थिति में, तीसरा देगा सांद्र H two S O four की उपस्थिति में, चौथा दे देगा ऑप्शन एन ओ टी, यानी इसमें से कोई नहीं। तो आप कौन सा ऑप्शन सही मारोगे? सांद्र H two S O four की उपस्थिति में, क्योंकि ये पूछा था Board Exam में या किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, मेरे दिमाग में था तो मैं इसे बता दिया, ठीक है। भूलना मत, इसमें पंडित जी सांद्र H two S O four होते हैं, ठीक है। नोट कर लीजिए सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसमें कम से कम दो तीन Topic तो आपके क्लियर हो जाएंगे। यहाँ से एक reaction पक्का आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तीसरा reaction भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तीसरा reaction है आपका कि कार्बिन एमिन, कार्बिल एमिन अभिक्रिया, ठीक है। क्या है? कार्बिल एमिन अभिक्रिया, कार्बिल एमिन अभिक्रिया, कार्बिल एमिन अभिक्रिया। ये क्वेश्चन है आपके सामने, क्या है? कार्बिल एमिन अभिक्रिया। क्वेश्चन क्या है? कार्बिल एमिन अभिक्रिया कैसे होती है? कार्बिल एमिन अभिक्रिया देखिए इसमें क्या होता है, इसमें देखिए ये अभिक्रिया इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इस अभिक्रिया से हम लोग प्राथमिक एमिन, द्वितीयक एमिन और तृतीयक एमिन में अंतर बताते हैं। इस अभिक्रिया से प्राथमिक एमिन, द्वितीयक एमिन, तृतीयक एमिन में अंतर बताते हैं। यहाँ पर लिख देना पॉइंट बनाकर। इस अभिक्रिया की सहायता से, क्रिया की सहायता से, से प्राथमिक एमीन, प्राथमिक एमीन, द्वितीयक एमीन तथा तृतीयक एमीन में अंतर किया जाता है। प्राथमिक, द्वितीयक तथा तृतीयक एमीन में इस प्रक्रिया के जरिए अंतर किया जाता है। इसमें क्या होता है, जो प्राथमिक एमीन होती है यानी वन डिग्री एमीन, तो ये अपक्रिया देते हैं। क्या देते हैं? अपक्रिया देते हैं। इसमें ये अपक्रिया होती है, लेकिन वहीं पे देते हैं। वहीं पे अगर टू डिग्री या तीन डिग्री एमीन होगा तो अपक्रिया नहीं होगी। बात समझ में आई? आप लोग प्राथमिक एमीन, द्वितीयक एमीन, तृतीयक एमीन तो जानते हैं ना। प्राथमिक एमीन ये अपक्रिया देती है, द्वितीय तृतीयक एमीन अपक्रिया नहीं देती है। इसमें क्या होता है, हम लोग एलिफैटिक या एरोमेटिक कोई भी प्राथमिक एमीन लेते हैं। जैसे आपके सामने मैं आर एन एच टू लिया, ये प्राथमिक एमीन की अपक्रिया कराते हैं chloroform C H C L three, ये क्लोरोफार्म के साथ इसकी अपक्रिया कराते हैं, साथ में थ्री के ओ एच होता है। यह अपक्रिया किसके साथ होती है? क्लोरोफार्म और थ्री के ओ एच के साथ यह अपक्रिया होती है। तो ये प्रोडक्ट के रूप में आपका क्या बनाता है? प्रोडक्ट के रूप में आपका बनाता है एल्किल आइसोसाइनाइड। एल्किल आइसोसाइनाइड ये प्रोडक्ट के रूप में बनाता है। एल्किल आइसोसाइनाइड आर एन सी होगा ना, आइसोसाइनाइड में एन सी डबल बांड इस तरह से होगा। ये होगा एल्किल आइसोसाइनाइड, ये बनाता है एल्किल आइसोसाइनाइड। प्लस में जरा सोचिए यहाँ पे थ्री, थ्री के है और थ्री सी एल है। मैंने आपको क्या बताया था, यहाँ पर सी एल बी आर कुछ हो या आपस में क्रिया बना कर लेता है और थ्री के सी एल बाहर निकालेगा। साथ में आपका हम्म, एच टू ओ भी बाहर निकलेगा। हाँ, कितना एच टू ओ बाहर निकलेगा यहाँ से, कितना एच टू ओ बाहर निकलेगा यहाँ से, थ्री एच टू ओ बाहर भी निकलेगा, प्लस थ्री एच टू, ठीक है। यह अपक्रिया आपका प्राथमिक एमीन तो देता है, ये आपका क्या है, प्राथमिक एमीन, एमीन, यह अपक्रिया तो प्राथमिक एमीन देता है, परंतु द्वितीयक तथा तृतीयक एमीन यह अपक्रिया नहीं देती है। मान लीजिए इस प्राथमिक एमीन में हम यहाँ पर इस तरह से ये ले लिए एन एच टू, तो क्या यह अपक्रिया देगा? बिल्कुल देगा, क्योंकि ये एरोमेटिक या और ये एलिफेटिक एमीन है। नहीं समझ में आया एरोमेटिक एलिफेटिक, तो छोड़ो जाने दो। देखिए आर के यहाँ पर हमने क्या जोड़ दिया, यहाँ पर ये आर के यहाँ पर हमने जोड़ दिया सी सिक्स सी एच फाइव, तो यहाँ ये सिक्स सी एच फाइव ना, तब पर भी यह अपक्रिया देगा। इसके साथ अगर अपक्रिया होगी, ठीक है, इसे कहा जाता है, इसे कहा जाता है एनिलीन, एनिलीन, एनिलीन के साथ अपक्रिया होगी किसकी, C H C L three plus three K O H की। तो प्रोडक्ट के रूप में क्या बनाएगा, ठीक है, देखिए आर के यहाँ पर ये सी सिक्स एच ये रिंग आया ना, तो यहाँ पर आर के यहाँ पर रिंग आ जाएगा, ठीक है। आर के स्थान पे रिंग लेते आइए, एन डबल बांड सी एक यहाँ पर वन प्लस में थ्री के सी एल प्लस में थ्री एच टू। बहुत ही आसान है। आसान क्या है, देखिए आर के यहाँ पर रिंग आया तो रिंग सबके यहाँ लिख दिए, आपका आंसर बन गया, ठीक है। अगर इसी जगह पे आर के यहाँ पर, इसी आर के यहाँ पर सी टू एच फाइव लेते थे, C two H five, C two H five N H two ले लेते, तब क्या होता, वही होगा जो आप सोच रहे हो बिल्कुल। यहाँ पर आप सी सी एल थ्री लिख देना, C H C L three chloroform लिख देना, प्लस थ्री के ओ एच लिख देना, ये प्रोडक्ट के रूप में। इस रिंग के स्थान पर क्या आया यहाँ पर सी टू एच फाइव आया है, तो C two H five N C हो जाएगा, डबल बॉन्ड एक ही सिंगल ऐसे N C plus three K C L plus three H two, ये ऑफिशियल आपका प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। ये है आपका कार्बिल एमीन अपक्रिया। लेकिन यह अपक्रिया आपकी द्वितीय तथा तृतीयक एमीन नहीं देते हैं, केवल प्राथमिक एमीन ये अपक्रिया देता है। तो कभी अगर आपसे पूछ दे कि प्राथमिक एमीन, द्वितीयक एमीन, तृतीयक एमीन में अंतर कैसे करते हैं, तो कार्बिल एमीन अपक्रिया से। किससे करते हैं? कार्बिल एमीन अपक्रिया से करते हैं। प्राथमिक एमीन, द्वितीयक एमीन तथा तृतीयक एमीन में अंतर, ठीक है, नोट करिए। तो इसके बाद की कुछ महत्वपूर्ण reaction कराया जाए, नोट करिए सभी लोग, सामने सच जाते हैं हम। देखिए ये तीनों के तीनों नेम्ड रिएक्शंस थे। नेम्ड reaction का मतलब एक तो आपका स्मिट अपक्रिया था, एक कार्बिल एमीन अपक्रिया था, एक हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया था। ये तीनों के तीनों नेम्ड reaction थी और इसमें से एक reaction आपके एग्जाम में जरूर पूछी जाती है। तो ये तीनों के तीनों नेम्ड reaction जो कि मेरे पास हैं, करीब बारह या पंद्रह नेम्ड reaction होंगी पूरी किताब से, तो इसमें से तीन आपको करा दिए हैं आज के इस लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में भी हम reaction ही कराएंगे। ये रिएक्शंस किसी ने स्टूडेंट पूछा था तो मैंने करा दिया। और एग्जामिनेशन कैप्सूल आपके एग्जाम की सटीक तैयारी कराएगी, सटीक तैयारी। इसमें उन्हीं क्वेश्चन को कराऊंगा जो सीधे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। कोशिश कर रहा हूँ एक दो लेक्चर और एक्स्ट्रा लेने के लिए, लूँगा तो मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा, ठीक है। फिलहाल आप सभी लोग मेहनत से पढ़ाई करते रहिए। जो भी डाउट्स है आप हमसे पूछ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल है, हाँ वो जो मोबाइल नंबर है उस पर जो लोग कॉल कर रहे हैं तो आपसे कहना चाहता हूँ मोबाइल नंबर पर कॉल मत किया करिए। वो कॉल मेरे इंस्टीट्यूट के जो ऑनर हैं उनकी उन्हीं के पास रहता है, ठीक है। मैं तो एक टीचर हूँ, ठीक है, बात समझना, ओके। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद आप सभी को, ठीक है। तो उस पर कॉल मत किया करिए, उनको डिस्टर्बेंस होती है। फिलहाल जिस दिन लाइव आना होगा उस दिन मैं आऊँगा, बताऊँगा, लाइव आएंगे तो अपन बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।